हेलो एवर्यवन, हाई वेलकम अगें टो लॉफ्यन में भी ए टुटोरियल क्लासेज सक्सेसिंटेजिंग फिल्ट जैसे कि आप जानते हैं जो आज हम लोग डिसकस करेंगे वो पेपर होगा हमारा अंडरिस्टेंडिंड डिसिप्लीन एंड सब्जेक जो 2019 में पूछा गिया है और मैं एक चीज़ बता देता हूँ आपको अभी जितने भी कोशन्स पूछे जा रहे हैं आपको अच्छी तरीके से बता है कि वो प्रिवियस एर से कोर्लेट करके ही पूछे जा रहे हैं तो यह आपके लिए बहुत एज़ी है कि जितने कोशन्स मैं आपको करा रहा हूँ उनको बहुत अच्छी तरीके से तयारी कर लो मैं सारी चीज़ है सारे अलिमेंट पूरा जो सलेबस है या फिर पूरा जो पूरा जो प्रिवियस एर के कोशन के जो क्या कहते हैं कि मेटेरियल है उन सब का संपूर निचोड़ करके आज मैं डिसकस करूँगा इन सारी चीज़ों पे तो आपको बस यह धिहान देना है कि किस तरीके से इसका आंसर लिखा जाए और किस तरीके से इसको कॉर्रिलेट किया जाए जिन बातों को मैं आज बताऊंगा सबसे पहले हम लोग अभ और किस तरीक से लिखेंगे First of all, तो आप syllabus का क्या करेंगे, syllabus का definition बता देंगे, suppose that syllabus का definition क्या है, syllabus क्या चीज होती है, syllabus क्या चीज होती है, ठीक है न, तो किसी भी पाथे करम में निर्धारित विश्यों की जो एक सूची होती है, जिसे आप क्या बोलेंगे, a list of subjects that are included in a course of study, यानि कि जिसमें कि हम बच्चे को कोई चीज पढ़ाने के लिए एक list बनाते हैं, list of topics you will study, यानि कि वो सारी चीज़े जिन चीजों को आप पढ़ाएंगे, वो चीज़े जिनको आप discuss करेंगे, उसको हम से बस बोलेंगे, अब textbook क्या होता है, टेक्स बुक क्या होती है, टेक्स बुक जो होती है, एक तरीक एक written document होता है, ठीक है न, written document होता है, जिसमें क्या होती है, एक standardized form में सारे चीज़ों को हम discuss करते हैं, ठीक है, तो अब ये इन्होंने क्या पूछा हुआ है, ये पूछा हुआ है, इसमें इन्होंने relationship पूछा वो आपको बताना है तो ये चीज तो आप अच्छी तरीके से जानते हो कि सबसे बड़ा क्या होता है सबसे पहले तो आप इसको समझे लिए अच्छे तरीके से जितने भी सबसे बड़ा फॉर्म होता है वो क्या होता है वो होता है आपका करीकुलम तुकके ना करिकूलम जो होता है वो सबसे बड़ा form होता है उसके बाद उसका part कौन होता है syllabus होता है और syllabus का part जो होता है आपका book होता है, textbook होता है जिसको written document बोलते हैं तो अभी आपको यहाँ किसको बताना है? रिलेशन बताना है syllabus और textbook में तो relation तो अगर आपका syllabus कोई भी हो उस syllabus का जो बुक है उस syllabus की जो बुके है बुक अगर नहीं पढ़ाए जाएंगे तो आप उन चीजों को नहीं समझ पाएंगे उन चीजों को अच्छे तरीके से नहीं पढ़ पाएंगे तो अभी आप इसको समझ लो जैसे कि आप B.A.D. का course पढ़ते हो ठीक है जितने भी syllabus है total syllabus को हम क्या बोलेंगे total syllabus को total जो जितने भी courses है total जितने भी course है B.A.D. में उसको हम क्या बोलेंगे curriculum बोलेंगे लेकिन अलग-अलग है जैसे कि आपका understanding discipline है यह आपका syllabus हो गया gender school and society हो गया यह आपका syllabus हो गया जो उसे का एक part है अब इन ही syllabus में, जो आपके topics है, उसी topic को धियान में रखते हुए, जो आपकी written form में, जो document तयार की जाती है, जो सारी चीजों का निचोर होता है, कि क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कौन-कौन से topics पढ़ना है, वो सारी चीज़े आपको कहां से मिलता है, आपको अपनी book से मिलता है और जो book होती है, वो book किस तरीके से तयार की जाती है, वो learner के ability के according तयार की जाती है, उसके evaluation के according तयार की जाती है, उसके experiences के according तयार की जाती है, तो obviously इन दोनों का correlation बहुत जादा होता है, क्योंकि syllabus है, syllabus है, तो syllabus को पूरा करने आपको, book का होना बहुत जरूरी है, textbook का होना आप किसी भी syllabus को नहीं पढ़ सकते हो I hope कि आपको समझ मागिया होगा जादा दिमागने लगाना है क्योंकि बस थोड़ा सा एक प्रग्राप में आपको इसका answer देना है सिर्फ हो दो number का है आगे देखते हैं दूसरा question ये क्या कहते हैं Need of school subject Simple है, need of school subject अच्छे तरीकी से समझ रहे हो कि कोई भी school subject है आपका कोई भी, जैसे कि normal social school subject हो गया उसके बाद academic subject हो गया तो ये सारे जो subject होते हैं तो इनकी क्या ज़रूरत है क्या requirement है school subject में सब्जच की क्या requirement है तो ये तो आप जानते हो कि school में subject की बहुत सारी requirement है जैसे कि आपके physics हो गए जैसे कि आपके mathematics हो गए है ना mathematics हो गए जो कि हमारी बहुत सारी problem को day to day life problem को logical चीजों को solve करता है करता है कि नहीं suppose that कि academic subject में आप देखेंगे mathematics अगर बच्चा mathematics सीख जाता है तो क्या सिर्फ एक्जाम पास करता है अपने life की चीजों को क्या solve नहीं करता है obviously करता है उसके बाद physics सीख जाता है तो क्या उसको सारी चीजों की नोजज नहीं तो कहने गा मतलब यह है कि उसके बाद z hijos जी पढ़ता है जिलो जी एक subject है बोटनी एक subject है जहां पर nature life के बारे में, wild life के बारे में, culture life के बारे में, social life के बारे में, यह सब कहां से सीखते हैं, obviously subject से ही तो सीखते है न, तो subject school का होना बहुत जरूरी है, without subject school का कोई भी चीज नहीं सीखा जाएगा, simple है, आपको सिर्फ एक पर अगर आप में लिखना है इसको, ज़रा पर कोरिलेटेड हो, क्या कहते हैं, कि learner के कोरिलेटेड हो, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको आप simply भाषा में क्या बोल सकते हो, इसको simply भाषा में बोल सकते हो, child centered करिकुलम, यानि कि जो child centered होता है, उसी को आपको बताना है, तो child centered होता है, वो क्या होता है, बच्चे की हर तरह की ability को ध्धान में रख करके आपके syllabus को तयार किया जाता है ताकि बच्चों का क्या हो सके overall development हो सके आप इसके कहने क्या मतलब है कि learner oriented का curriculum का मतलब होता है कि जो पूरा curriculum पूरा curriculum जो है सिर्फ और सिर्फ बच्चे के ही इर्दगिर्द घूमेगा और बच्चों की सारी ability को देख कर के स्रेवस को curriculum को तयार किया जाएगा तो इन्हों ने क्या पूछा हुआ है इन्होंने यह पूछा हुआ है कि आपको कोई पौइंट आप नहीं हो जाएगा बच्चे अपनी एबिलिटी के विहाब पर उसको शीख पाएंगे तो इसमें हजारों पौइंट्सक्टे को लिखने के बाद में आप हजारों चीज़ा इसमें डिस्कस करों गए अंदर में ऐसा नहीं एक बात समझेए मेरी बात को, मैं अच्छे से बताता हूँ आपको देखे, अभी आपके पास जितना भी टाइम है ना, इन टाइम को यूज करके आप मेरा जो चैनल है उस पर जाए, प्ले लिस्ट में अंडर स्टैट्निक डिसिप्लीन में आपको आप वहाँ पर जाए, और जा करके आपके पास जाड़ा टाइब नहीं है, तो सभी को एक बार स्पीड में चला करके, जितने भी पॉइंट मैंने आपको बोर्ड पर बताया है, सबोज दर बताने के लिए तुम्हें यहां भी आपको थोड़ा थोड़ा जो है रिकॉल करा दे रहा हूँ, अगर मैं पुरी बात यहां पर बठाने बैट गया, तो आपको कोई भी आद ने रहेगा दिमाग में, आप बोर्ड पर से सारी चीजों को, सारे अलेमेंट को, सारे चीजों को अच्छी तरीके से अपनी कॉपी में लिख लीजिए, सिर्फ पॉइंट ही उठा कर लिख लीजिए, और देखने के बाद में, सिर्फ और सिर्फ जितना पॉइंट मैंने आपको बोर्ड पर समझाया है, बोर्ड पर बहुत अच्छी तरीके से आप एक बार देख लोगे, तो आपको हमेशा के लिए आपके दिमाग में रहे जाएगा, और फिर आपको परिशान होने की जोरत नही इन्होंने कहा है कि discipline, वही बात हो गई, discipline is a subject body of knowledge, अब यही तो मैंने आपको बता दिया, अब पूरी बात अगर मैं यहां पर बता हूँ, तो भी आपको याद में रहेगा, इसलिए विच्छे आप न, वहां पर जा करके discipline को बहुत अच्छी तरीके से मैंने समझाया हुआ एक-एक point को आप उठाएं, जो point आपको अच्छा लगे, उसको आप अपनी copy में note down करके, आप अपने exam में लिखे, आप से बहतर किसी का copy नहीं रहेगा, तो यह था आपका यह सारा चीज मेंना discuss कर दिया आपको, उसके बाद जो आपका question होता है, यहां पर देख सकते है, write on any two emerging problems related to knowledge, related to knowledge, जो emerging problems हो रही है अभी के time में, वो किस तरीके से हो रही है, इसको बताना है, problem related to self-knowledge, यानि कि हम दुनिया भर की चीज़ें आज की date में पढ़ रहे हैं, लेकिन self-knowledge, यानि खुद को समझने के लिए, आत्म ग्यान knowledge अपने आपको जानने के लिए सीखी नही यानि कि अपना self-waste study हम बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, हमारा mind किस तरीके से काम करता है, heart किस तरीके से काम करता है, हमारो soul क्या के क्या करते हैं, तो कहने का मतलब है कि आज की date में, अभी के time में, जो problem emerging हो रही है, जो बनप रही है, उभर रही है, वो कौनसी है, कि सबसे और मानवतावादी वाले जो प्रॉब्लम है, आज हम लोग इंसानियत नहीं सिंगते सीखते हैं, हुमिनिटी नहीं सीखते हैं, तो यह दो बड़े प्रॉब्लम आप अच्छे से आपको वहां से भी प्लेलिस में मिल जाएंगे, और अच्छे से सारी चीजों को डिसकस कर पा करेंगे तो इस तरीके से पाँच करेंगे तो आपको फिर से 10 नमबर मिलेंगे तो यह दो एक परगराप आधी पेज भी लिखेंगे तो आपको बहुत बैस नमबर मिले vegetables अभी में कोशन को रहें ऩीं घर कोशन के क्या चलिक हो में किया रहें ठीके नकरी एन इया किया बिल in English curriculum with special reference to India ठीक है ना यह कहने इसको ध्यान दो आप में इन्दिया में इस तरीके से किसितरा हो रहा है कि नहीं होँ तरीके सेह ईन्य आप बताएं तो आज की डट में हमारे इंडिया में लेंग्वेच का क्या डीवएच हो रहा है क कल की डे में क्या करते थे , सब कोई समसिक्रीट को लेकर कोई ब्राकरत को लेकर बैठे हुए थे ना कोई भ्रंश को लेकर करके खड़ी बोली को अर्दू को लेकर के लेकिन आज का डेट जो इतना ज्यादा वेस्ट हो गया है इंडिया के कॉंटेक्स में हम लोग बात कर रहे हैं कि आज की डेट में हर कोई चाहता है कि मैं भी हिंद अगर बात करें तो अकेडमिक डिस्प्लीन के अगर बात करें तो अकेडमिक डिस्प्लीन का एक पूरा playlist में अच्छी तरीके से आपको short में बता दिया है और उसके बाद इसको subject क्या होता है उसको भी discuss कर दिया है बार बार आपका time खराब होगा इससे आपको वहां से सारे point जा करके देख लेना है link मैं इसके description में दे दूँगा सारे चीज़ें मैं आपको discuss कर दूँगा उसके बाद भी अगर किसी तरह की queries रहती है कोई subject आपसे छोड़ जाता है नहीं समझ माता है आप comment section में क्या कहते है comment करेंगे मैं फॉरन आप उसको reply करूँगा ठीक है यहाँ पर देखते है next question क्या है यह कहना है चोथा question discuss different method through which social justice can be incorporated in school subject ठीक है यह क्या कहना है समाजिक नियाई को विधियालेई पार्थे चरिया में सम्मिलित करने की विभिन विधियों का वर्णन कीजिए ठीक है अब एक बात को समझे है हमारा जो पार्थे चरिया होता है इन्होंने curriculum जो कहा है ना इन्हों हमारा जो पार्थे चरिया होता है पार्थे चरिया में हम क्या क्या चीज़े include करते है obviously क्या क्या करते है हम society की सारी चीज़े हम include करते है क्या क्या element compulsory होता है teacher compulsory होता है student compulsory होता है content compulsory होता है उसके बाद कुछ लोग जो कहते हैं कि socialization भी कंपलसरी होता है तो यहां पर यही कह रहे हैं कि social justice होता है उसको किस तरीके से school curriculum में include किया जा सकता है यह बहुत simple सा answer है इसका answer इस तरीके से होगा कि आपने जितने भी किताबे देखी होंगे अगर मैं NCRT की किताबे की बात करूँ मैं कोई भी किताबे उठा करका आप देखोगे ना तो वहां पर आपको मिल जाएगा देखिए कोई रोहन है क्या कर रहा है यह लोग खेल रहे हैं खेलते खेलते हैं इनकी बॉल वहां गई फिर उस तरीके से वकील से मिलते हैं फिर वकील उस तरीके से किस तरीके से क्या कहते हैं लॉयर जो है लॉयर किस तरीके से उनको जो है जस्टिस दिलाता है तो यह जो सारी चीज़ जो है एक कहानी के रूप में एक स्टोरी के रूप कि रामने मोहन की कुछ पैसे ले लिये देघे उन्होंने वापस नहीं किया वहाँ पर लॉयर मिलते हैं वह तरीके से आपको एक जावसमें इसको इंक्लूड किया जाता है और इंक्लूड किया जाना इसलिए ज़रूरी है कि society को यानि social सोसल चीजों को जितनी भी चीज़ा डिवलफ हो रही है हमारे सोसाइटी में उन सारी चीज़ों को हमारे पाठी करम में भी इंकलूड किया जाता है उसके बाद हम लोग देखेंगे पांचवा जो कोशन है यह कह रहा है कि write down the principle of selection of content छो content आप syllabus को बनाने के लिए जो content आप पाठी करम को करी कुलम को बनाने के लिए या फिर किताब को लिखने के लिए content जो आप उठाओगे suppose that, suppose that अगर आप जो history का content उठाते हो तो history को लिखने के लिए आप बहुत सारी चीज़ें उठाओगे ना उसका content जो होगा जिसे कि हरपा मोहन जोडूल का दोर है उसके बाद क्या करता है कि ancient के बाद middle में आता है मुगल सामराजी है उसके बाद क्या कि तो modern में आते हो आप लोग तो ये जो सारे चीज़ें आप उठाओगे ना इन सारे content को उठाने के लिए कौन-कौन से principal को आप ध्यान में रखोगे जिन principal को ध्यान में रख करके आप अपने किसको अपने क्या किते हैं के content को ज़्यादा क्या कर सकते हो effective बना सकते हो जैसे कि अगर हम कोई भी course हो सबको हम curriculum बोलते हैं और curriculum का भाग कोन होता है एक syllabus होता है और syllabus का एक भाग कोन होता है आपका written document जिसे हम textbook बोलते है तो उस textbook में किस तरीके से हम content को उठाएंगे आप अपने syllabus उठा करके देख लो न कि उन्होंने किन किन principle को ध्यान में रख करके आपके syllabus को आपके पाठे करम को क्या किया है लिस्टेड किया है तो यही चीज़े हैं कि सबसे पहले हम क्या ध्यान देंगे selection of content में क्या ध्यान देंगे यह ध्यान देंगे कि बच्चा इस चीज़ में कितना सिखेगा interested लेगा भी नहीं यह बच्चों के कितने ज्यादा लाव डायक है बच्चों के लिए ठीक है न society की कितनी चीज़े इसमें include की गई है तो यह सारे चीज़े आप यहां पर discuss कर दोगे आपका answer बहुत effective होगा उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं यहां पर आपसे कहा जाता है आपको क्या करना है यहां पर answer any two long answer type question और जो है एक number एक question होता है आपका 10 number का sorry 20 number का होता है तो दो करते हो तो आपको 20 मिल जाते है अभी इसमें question क्या है यह देखते है यह कह रहे है कि discuss the emergence and development of subject and curriculum in political and intellectual context simple सा है आप आप जो है question को देखकर के परिशान नहीं हो मैं बताता हूँ क्या करना है देखो development of subject यहां से ध्यान दो development of subject and curriculum in political and intellectual context इसको हिंदी में क्या बोलेंगे राजनितिक एवं बॉद्धिक संदर्भ में विशे और पाथेचरिया के उद्भो तथा विकास की विवेचना कीजिए simple बहुत simple जैसे वहाँ पर पूछा था है development language किस तरीके से डिवलप हो रहा है यहाँ पर क्या पूछ रहे है यह पूछ रहे है कि करिकुलम में सब्जेक्ट करिकुलम में political and intellectual चीज़ा किस तरीके से पनप्री है किस तरीके से डिवलप कर रहा है तो obviously आज की डेट में आज की डेट में अगर हम बात करें हम तो political की बहुत जादा मांग हो गई है सब्जेक्ट में political को पढ़ाना बहुत जरूरी है क्योंकि political जो मुद्दा है आज की डेट में बहुत जादा डेबलब कर रहा है हर बच्चा political को अपनी जो है fundamental rights को अपनी जो है जितनी जो requirement है उन सारी चीज को जानना बहुत जरूरी है और दूसरा point होता है आपका intellectual context obviously बच्चों का जो दिमागी छमता है कल की डेट में यही होज़े है कि आपके syllabus में सबसे पहले यह कहा जाता है कि teaching course वो होता है जहां पर बच्चे को समझने के छमता आनी चाहिए आपको तो आपको अगर intellectual context सीखना है तो आपको यह सारी चीज़े आज की डेट में धियान देना चाहिए और obviously आज की डेट में subject and curriculum in political and contextual में यह चीज रखा जाता है तो I hope कि यह भी आपको समझ में आया होगा अब हम discuss करते हैं next question next question में यहाँ पर आप देख सकते हैं साथवा question क्या कह रहे है यह कह रहे हैं कि compare discipline oriented learner oriented and social oriented curriculum यह बहुत simple है इसको हिंदी में क्या बोलेंगे यहाँ देख सकते हिंदी में बोलेंगे अनुशासन उन्मुक है न अधिगम करता उन्मुक और समाजिक उन्मुक पाठे चरिया कि तुल्लात्मक हुया क्या किजिए तुल्लात्मक आपको करना है यहाँ पर एक बात धियान रहे सबसे पहरे आप क्या करेंगे compare discipline oriented discipline oriented क्या होता है बताएंगे compare किस तरीके से करेंगे जैसे के learner oriented है क्या करते हैं कि आपका जो है child centered है तो child centered आठ के रेट में बहुत जरूरी है उसके बाद discipline centered है वो भी बहुत जरूरी है social oriented curriculum के बात करें तो वो भी बहुत जरूरी है तो यह सारे चीज़े आपको वीडियो में अच्छी से मिलेगा वीडियो बहुत जादा lengthy हो रहा है वहां से आप सारे point को उठागर के लिख पाएंगे इसमें बहुत जादा परिशान होने की ज़रूरत में एक ही चीज रिपीट हो रहा है बार बार अभी हम लोग next discuss करते हैं देखिए next में क्या करते हैं आठवा question थ्रोलाइड ओन दा रिसेंट डिवलप्मेंट हना occurred in social science and natural science curriculum in India context ठीक है simply यह पूछे हुए है कि अभी के टाइम में social science की कितना development हो रहा है और natural science कितना development हो रहा है तो यह चीज आप अच्छे से लिख पाओगे यह चीज इसी इसी topic से मैंने आपको understanding discipline में जो playlist है वहाँ पर इसी topic से इसी नाम से मैंने आपको playlist में बनाया हुआ है तो इसी नाम से आपको topic भी मिल जाएगा और इसको अच्छे तरीके से आप लिख भी पाओगे वैसे भी यह 10 नंबर का है तो आपको जादा से जादा चार पेज़े से 6 पेज़े से आपको लिखना कमपल सरी है तो यह चीज़े आप वहां से उठा करके सारे element को उठा करके अपनी copy में लिखे है और लिख करके वहां पर आप जो है डिस्कस करते हैं बहुत इजी रहेगा आपके लिए नवा कोशन देखते हैं क्या कहते हैं यह critically analyze the growing need for interdisciplinary knowledge in secondary school curriculum interdisciplinary knowledge वही मैं इससे पहले भी जो कोशन पूछा हुआ है academic discipline, interdiscipline वही पर मैं यह चीज़े भी बहुत अच्छे से discuss किया हुआ है वहां देख लिजेगा एक ही चीज़ पूछी जा रही है discipline को लेकर के मैं फिर से बोल रहा हूँ कि यह चीज़ आप अच्छे से तयार कर लेंगे board पर जो मैंने समझाया हुआ है playlist में मैंने आपको बताया हुआ है academic discipline और interdiscipline अच्छे तरीके से देख लेंगे वहां पर मैंने आपको समझा दिया और यहां पर आपको सिर्फ क्या करना है secondary school curriculum के correlate आपको कर देना है simply है यह बस आपको समझ में आना चाहिए कि academic discipline क्या होता है और किस तरह से ग्रो कर रहा है आज की डेट में अगैडमिक discipline में जैसे मैंने आपको बताया था कि physics आता है mathematics आता है तो यह list भी मैंने आपको वहां provide करा दिया है वहां से आपको सारे चीज़े बहुत आसानी से मिल जाएंगे उसके बाद जो है हम last question कि discuss करते है last question यह है कि discuss in detail about the media which reinforces gender role in the society with suitable example आपको example देखकर के बताना है यहां पर हि करते हैं कि जन संचार माध्यमों की भूमिका का उप्यूक तुधारनों सहित वर्नन कीजिए ठीक है अब simple है बहुत simple है बहुत जादा लिख सकते हो इसमें 2-3 page तो इसी में लिख लोग देखो simple किस तरीके से हमारे जो society है हमारे society में gender का जो role play कर रहे हैं बहुत लोग कर र अगर देखेंगे नियूस पेपर के बात करेंगे तो और लड़किया कर रही है तो लल्कियों का फोटो दिया हुआ है तो तरह करने वाली बात की है तो वहाँ पर उन्होंने क्या किया है किसी मतलब की महिलाओं की पिक वहाँ पर लगा दी है तो इस तरीके से वह क्या करते हैं किसी में कों समझ्ध में। आए मिश्ति कर गता है कि आए तरीके से अब पर लुच्व दिखने के लिए